कि नमस्कार आप देखरें न्यूज स्पेशल मैं हूँ अविनाश न्यूज स्पेशल में हमारा फोकस उन खबरों पर होता है जो सामाजिक सरोकारों से जुड़ी होती हैं कुछ अजब कुछ गजब होती हैं तो ऐसी एक खबर हम लेकर आ रहे हैं 36 गड़ से ये खबर है जहां एक शक्स हैं दयाराम जो काच खाते हैं क्या है पूरा मामला आएए बताते हैं काच जरा सा चुप जाए तो खून निकलाता है जी हां काच कितना उप्योगी है उतना ही खतरनाक भी लेकिन डिनौरी जिले के गरामिन आलाके बरगाव में रहने वाले दयाराम साहू को काच से एक अलग ही किसम की दिल्चस्पी है ये जनाब काच खाने की शौकीन है सुनकर हैरत होती है कि कोई शक्स काच को खा कैसे सकता है लेकिन डियाराम के लिए तो काच स्वादिस्ट स्नैक्स है नुकीले काच को दैराम बड़े चाओ से खाते हैं और तो और ये शौक उन्हें बच्पन से है दैराम बताते हैं उन् इस अजीब और गरीब शौक की वज़े से फेमस भी हो गए हैं काच खाने से दैराम के दाथ हला की कमजोर हो गए हैं लेकिन इसके अलावा किसी किस्म का शारिरिक कष्ट या बीमारी उन्हें नहीं हुई कि डॉक्टर्स की माने तो काच खाना जानलेवा हो सकता इस तरह के शौक या कर्तब दिखाने का जोखिम नहीं उठाना चाहिए जिब मुँ बहुत छोटा था तो ऐसा लगए कि कुछ करना चाहिए अचानक मूर बना मैंने काच को हाथ में लिया इसके बाद मैं मूह में लेके गया उसको चबाया चबाया तो थोड़ा ठीक ठाक लगा वहां लोगों की बीच में बच्चों की बीच में जो मेरे बराववी के लड़के थे तो उनको अचंबिक लगने लगा काच वैसे किसी भी वेक्ति को खाना नहीं चाहिए काच अगर खाता है तो काच क्या है डाइजेस्टी होता नहीं तो इसके क्या होता है जब दी वेक्ति काच खाएगा तो जब जैसे गले के नीचे उत्रेगा वो आहर नलका में जाएगा तो काच के जो टिपड़े होंगे इसके लिए भाग से वो कट सकते ही उसको और अंद कि रह thAudi है कि नहीं था है और यह जो है होता ही है अर्य जो है लेकिन दैयाराम जो है वह बचपन सही अब कंच खा रहे हैं चौक में यह उन्हों को हैरत में डालने के लिए लेकिन वो अपनी जान जोखियों में डाल रहा है हलाकि उन्हें किसी किसम की कोई अभी तक बीमारी नहीं हुई है हमारे संबाद दाता दीपक नामदेव ऑनलाइन पर मौझूद है दीपक ये बड़ा ही अनौखा मामला है दैराम काच खाते हैं श बड़ा खतरनाक है जिसे देखकर लोग हैरान है और परिशान भी जे दैराम तिंदोरी जिले के बरगाउं गाउं के रहने वाले हैं जे और उनकी एक अलग पहचान बन गए है जिले में जे दीपक एक बात और है कि जो दैराम जी हैं उनका तो ये शौक है और उन्होंने शौक को अपना जुनून बना लिया बच्पन से काच खाते आ रहे हैं आदत हो गई है उनको लेकिन उनको काच खाते देख और भी लोग इसका अनुसरन कर सकते हैं अपनी जान को जोखिम में डाल सकते हैं तो इस बारे में क्या कुछ कहना है दैराम दी का दैराम दी ये खुजी मानते हैं कि काच खाना एक खतरनाप सोख है और इसे दूसरे लोगों को नहीं करना चाहिए अब उनको ये लगत शुरू से थी और कुछ नया करने का जुनून था ये वो कर गुजरे और अभी तक सलाम होने जाकरों का ये मानना है कि अगर कोई ऐसा करता है तो एक बहुत ही रिखी है ये दीपक एक बात और है कि दैराम जो है वो तो काच उनका खाना शौक बन गया है या लोगों को दिखाने के लिए कि वो ऐसा करतब कर लेते हैं काच खा लेते हैं ये दिखाने की वो कोशिश करते हैं या उनकी आदती ही है काच खाने की ये बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूंगा ये सौंख से ही है और आज नहीं लगा के चालिस पैटारीस वक्तों से वो लगातार काट खा रहे हैं तो ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि ये दिखावा नहीं ये उनका एक सौंखी है और एक जुनूल है जो कि उन्हें एक अलग पर मुझूद आपका बहुत स्वागत कारिक्रम में यह बड़ा ही हेरत अंगेज आप कारनामा करते हैं कांच खा लेते हैं लेकिन यह भी अच्छी बात है कि आपको खाने से कभी कुछ हुआ नहीं लेकिन यह जो आप कर्तब दिखाते हैं जौ या जो आपका शौक है यह कोई अनुसरण करता है या आपकी देखा सीखी करता है तो इसकी जान को खत्रा हो सकता है क्या कहेंगे कि दे आराम जी आपको मेरी आवाज आ रही है कि हलो गूत दे राम जी से अमारा अभी संपर नहीं हो पा रहा है दीपक नामदेव हमारे साथ online पर मौझूद है तो डीपक सवाल यही है कि आवाज नहीं आप जी जी दैराम जी आपका बहुत स्वागत हमारे कारिक्रम में है यह जो आपका शौक है यह जो आपने जिस तरह से हमें खबर है कि आप बच्पन से ही काज खा रहे हैं क्या सोच के आपने यह काज खाना शुर काज खाने का क्या सोच के आपने यह नया करने की सोची लोग कुछ नया करने के लिए यह अपनी पहचान बनाने के लिए और कई सखरात्मक काम करते हैं लेकिन आपने तो काज खाना शुरू कर दिया तो यह किसी को देख के आपने काज खाना शुरू किया या आपके मन में अचाना काया काच को देखके कि इसको खाके देखा जाए और यह शौक बन शौक जो है आपका जुनूर बन गया अचाना काच को पिछाबाया अच्छा अच्छा अपने जो हमारे उमर की बच्चे थे जी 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 आपके माता पिता ने आपके परिवार वालों ने कभी आपको तोका नहीं मना नहीं किया इस तरह काच नहीं खाना चाहिए यह आपको नुकसान पहुचा सकता है हाद बीमार कर सकता कि माता पिता सब करता था लेकिन हमां मेरम जो है उसको जैनकारी मना करना बंद कर दिया था आपके कितने बच्चे हैं एक बेटा है और एक बेटी तो क्या वह आपको मना नहीं करते कि पापा यह कांच नहीं खाना चाहिए यह नुक्सान दे या वह भी कई वह लोगों को दिखाने के लिए करते कि देखिये धायाराम जी कितने मजबूत आद्मियकी कांच चबा जाते यह दिखाने की कोशिश करते हैं आएं आपको कांच खाना अच्टा और कांच की आलत हैं आपको क्या है आपको नहीं लगता दैराम जी कि आप तो जितनी आप में तो ये हुनर है आप में काबलियत है कि आप काँच को बिलकुल चबा के खा जाते हैं हजम भी कर लेते हैं लेकिन आपको देखकर और लोग भी अपनी जान जोखिम में डाल सकते हैं करते हैं लोगों को और भी बोलतों हैं हम लोग अर्जविस्वास की दुनिया ते लोगों को अलग कर रहे हैं कि जो जैसे। क्यादी बगारे हैं तंत्र मंट्र हैं ऐसं दूर रहें किहां कि यह कंद्र मंत्र करां आपको ने साइंड या विश्वास की दुनिया से लोगों को बाहर काल रहा है वह काम कर रहा है आपकी समय कि दूनिया से दूर निकाल रहे हैं और लोगों को जागरूख करने का काम कर रहे हैं लेकिन आपके करतब भी बड़े हैरत अंगेज हैं आपको इतने सालों से आप काच खा रहे हैं कभी कोई तकलीफ या कोई शारेलिक कर्ष्ट या कोई परिशानी आपको हुई जी यहां मेरे बहुत जो हैं जी फार देखने में आता कि जब हम कुछ खाते हैं और कभी गलती से कोई कंकर या पथर अमारे मूह में आ जाता है तो हम उसको बरदाश नहीं कर पाते और निवाला जो है मुh से निकाल देते हैं आप तो पूरा का पूरा काँच खायाते हैं क्या कुछ दिकुत आपको लगती है या आपको कुछ क्या एहसास होता है जब काँच खाते हैं कि यह तो कभी आपको हाजमे में कोई दिक्कत तो नहीं हुई कभी कोई परिशानी कोई अंद्रूनी कोई बीमारी या ऐसा कुछ कोई चीज आपके संब्सक्राइब अब क्या यह जो कांच खाने का सिलसला है आपने जो जारी रखा हुआ तो रोजाना आप कांच खाते हैं या कभी कोई कुछ कहता है कि दैराप जी कांच कि देखाए तब आप कांच खाते हैं अब तो लगभाग दो तीन सालों से इस कांच खाना बंद करकें कोई अगर परिश्कित के मान से बोला जी देखाना है तो फर आपेले में फिर ताकि लोग बाद भी न देख पाएं जी कोई हो वो से स्कृप्सेश्रा हैं बताते हैं क लेकिन बड़ी ही खतरनाक और जानलेवा आदत है दैराम जी कितना कांच खा लेते हैं आप एक बार में जब खाने पर आते हैं तो कि अब बतलों कांच होता है शीशे का होता है ट्यूब लाइट का होता है तो ऐसा कांच कांच में भी फर्क होते हैं तो क्या जो खास तोर से कौन सा खाना कांच खाना पसंद करते हैं आप अब अच्छा दैराम जी एक बात बताइए कांच खाने का जो शौक है आपका जुनून बन गया आपने कहां कहां कांच खाने का प्रदर्शन की कर चुके अभी तक आप कई बार लोग बलाते होंगे जलसों में समारों में कि आई हमारे बीचे कैसे निराले शक्स हैं दैराम जो कांच खा लेते हैं फिर आपके सामने बाकाइदा तश्तरी में कांच रखे जाते होंगे और आप उन्हें कांच खाते हैं लोगों को हैरत में डाल देते होंगे तो जी आप आप आपको कांच खाते हुए देखते हैं तो क्या उनका रियक्षन होता क्या प्रतिकरिया होती हो जब वो प्रतिकरिया आप आपके बारे में आप दी जाती तब आपको कैसा मैंसूस होता है नहीं प्रतिकरिया कि यह तो असंबित कर देने वाला मानते हैं लेकिन बताते हैं कि इसको ठीक नहीं है और इसके साथ कोई भी नता नहीं करना था यह चाहें सेग्रेट हो बिड़ी हो तंबाकू हो सराब हो जी कोई भी नता सब लिए नक्सान सब्सक्राइब आया थे हम अपनी उमर कर चुकी ऐसा बताते हैं लोगों को हम जी दैराम जी बड़ा ही नेक काम कर रहे हैं आपने यह शौक हुआ आपको कांच खाने का फिर आपकी आदत बन गई और इतने सालों से आप कांच खाते आ रहें लेकिन आप भी यह बात मानते हैं कि इस तरह की जो करतब दिखाना अपने शरीर को कस्ट देना के बराबर है अपनी जान जोकिम में डालने के बराबर है और भी कई लोग जो हैं हमारे देश में इस तरह के शौक रखते हैं करतब दिखाते हैं लेकिन उनका अनुसरन लोग ना करें अंदविश्वास से को दूर रखने का प्रयास कर रहा है तो इस तरह के जो करतब लोग दिखाते हैं उनको उनका कोई मतलब मैंने की अनुसरन लोग ना कर सके बच्चे खास तोर से कई आख देखके इस तरह की कदम उठा लेते हैं तो ऐसी कोई जन जागरूपता अभ्यान आप चलाने की और यह कत्र करने के बाद में सब बताना कि जो भूठ प्रेट है जो भूठ प्रेट का जो भाय है वो मांचिक्रूप से अपने अंगा वियाद थे लेकिन जैसा मांगते हम वैसा ना भूठ है ना प्रेट जी जो और पंडा जो बिलकुँ चाहिका आपने दैराम जी एक बा दॉक्टर ने चिकेशक ने आपका मेडिकल चेक अप किया और उसके बाद क्या कुछ उनका कहना था जब आप कांच खाने के बाद कभी किसी ने टेस्ट किया आपको कि आपके शरीर पे इसका क्या प्रभाव पढ़ा क्या पढ़ा नहीं पढ़ा कि कभी भी आपका ये जो लीवर वगेरे हैं जी करके बोला है तो आप आप कांच खाना बंद कर चुके हैं दैराम जी और हम चाहेंगे कि आप लोगों को जागरू करें ये करतब के तौर पर ठीट था आपने कांच खाने का एक शौक शुरू किया लेकिन ये जानलेवा है और आपको तो खेर कुछ नहीं हुआ क्योंकि आपकी प्रैक्टिस है आप माहर हैं इस काम में कांच खा सकते हैं आप ख़जम भी कर सकते हैं लेकिन हर शक्स आप जैसा नहीं हो सकता तो हम चाहेंगे कि दैराम जी कि अब आप इस तरह की महिम चलाएं इस तरह का वियान चल ताकि उनकी जान को खत्रा हो जाए दैराम जी क्या कहेंगे? दैराम जी आपने जान को खत्रा हो जान को खत्रा हो दीनला में क्या कहेंगे? और आप कर भी रहें नेक काम कर रहें आप आपको बहुत-बहुत बधाई इसके लिए बहुत शुक्रिया हमसे चर्चा के लिए तो ये हैं डिन्डौरी के दया राम साहु, शौक शौक में काच खाना शूरू किया, काच खाना इनका जुनून बन गया और ये करτब दिखाने के लिए ये जो है काच खाने का कई समारों में, कई कारिकरों में, बाकाईदा बुलाए जाते रहे हैं और लोग इन्हें काच खाता देख हैरत में पढ़ जाते हैं दातों तले उंगली दबा लेते हैं लेकिन ये कितना जोखिम भरा है खुद इस बात की तश्दीक करते हैं दैराम उनका कहना है कि काच खाना जो है जानलेवा हो सकता है डॉक्तर्स भी उनको मना कर चुके हैं काच खाता है क्योंकि काच हजम नहीं किया जा सकता वह आहार नली को आतों को आपकी नुक्सान पहुंचा सकता है और जैसा दैयराम खुद भी कह रहे हैं कि अब उनके दात कमजोर हो गया है काच खाने से और कई तरह की दिक्कत है हलाकि उनको कोई गंभीर बिमारी तो नहीं होई लेकिन समझ से आना उनको शुरू हो गई है और यही जागरुकता भी वो लोगों में पहलाने की कोशिच कर रहे हैं अंदविश्वास से दूर भी कर रहे हैं लोगों को अंदविश्वास के प्रती जागरुक कर रहे हैं साथ ही ये भी बताने की कोशिच कर रहे हैं ल करेंगे कि देख रहे हैं जान लेगा है और इसे आपकी जान भी जाना जाओंगा कि यह तो दीपक हम चाहेंगे कि दैयराम जी अपने इस हुनर का कमाल अब और ना देखाएं तो कि उनको देख के और लोग भी ऐसा कर सकते हैं और उनकी जान को खत्रा हो सकता विमार हो सकते हैं वो अपने आपको घायल कर सकते हैं तो हम यही उमीद करेंगे कि आप और लोग इनके जैसा कदम ना उठाएं बहराल जो दैयाराम जी कर रहे हैं उनका शौक है अवंकी आदत भी बन गै और उन्हें वो म उन्होंने ये काम शुरू किया अपने सहफार्टियों को दिखाने के लिए कि देखो मैं काच खा लेता हूँ ये जो एक बार कई बार बच्चे इस तरह का काम कर लेते हैं अपने दोस्तों को दिखाने के लिए लेकिन ये जो है खतरनाक काम है और ऐसा नहीं किया करना किसी को भी और दूर ही रहना चाहिए इस तरह के जो खिम भरे शौक से बहुत बहुत शुक्रिया दीपक हमसे चर्चा के लिए तो ये थे डिंडोरी के दयाराम जो काँच खाने में एक्सपर्ड हैं और बच्पन से वो काँच खाते आ रहे हैं पहले ये शौक था दूसरों को दिखाने के लिए दूसरों को हैरत में डालने के लिए वो काँच खाते थे लेकिन बाद में उनकी आदत बन गई लेकिन ये काँच खाना जो के मभरा काम है कभी भी ये ना किया जाए हम खासत और से दर्शास करेंगे बच्चों से कि वो इस तरह का कभी कोई करतब दिखाने की कोशिश न करें ऐसा कोई भी चीज ना करें जिससे उनकी जो है तबियत खराब हो सकती है या वो अपने आपको घाल कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया दीजिये जाज़त नमस्कार झाल कर सकते हैं